बच्चों, यह वीडियो कक्षा सात के लिए है। सुकृतिका पाठ्य पुस्तक के वीडियो के इस भाग में आज हम लोग षष्ठम पाठ के बारे में जानेंगे। षष्ठम पाठ, इस पाठ का शीर्षक है ऋषिकेश। ऋषिकेश एक धार्मिक तीर्थ स्थल है भारत का, और यहाँ पर संस्कृत में कुछ वाक्य दिए गए हैं, ऋषिकेश के बारे में समझाया गया है, और मैं आपको इन संस्कृत तथा इसके हिंदी अनुवाद को समझाऊंगा। आप इसे समझने के लिए अपने पुस्तक को खुली रखें ताकि आप इस पाठ के पाठ वर्णन को आसानी से जान सकें तथा इसके प्रश्न उत्तरों को आसानी से हल कर सकें। पाठ इस प्रकार से है। अस्माकं देशः भारतवर्षः, अस्माकं देशः भारतवर्षः अतिरम्यः भव्यः च अस्ति। हमारा देश भारतवर्ष बहुत ही रमणीय और भव्य है। यानी कि हमारा देश भारतवर्ष बहुत ही सुंदर, भव्य, बहुत ही रम सुंदर और शानदार है। अस्माकं देशः भारतवर्ष अति रम्य भव्य च अस्ति। हमारा देश भारतवर्ष बहुत ही सुंदर और शानदार है। अस्मिन् देशे सर्वत्र नैसर्गिकी सुषमा राजते। इस देश में सब जगह प्राकृतिक सौंदर्य व्याप्त है। अस्मिन् देशे सर्वत्र, इस देश में सर्वत्र यानी इस देश में सब जगह नैसर्गिकी सुषमा राजते, नैसर्गिक सुंदरता यानी नैसर्गिक सौंदर्य यह व्याप्त है। क्लियर है। भारतस्य भव्येषु रम्येषु च स्थलेषु, भारत के सुंदर और शानदार जगहों, जो है सुंदर और शानदार स्थलेषु जगहों में से ऋषिकेश अपि दर्शनीय अस्ति, ऋषिकेश भी देखने योग्य है। भारतस्य भव्येषु रम्येषु, स्थल में येषु है जगहों में, इसलिए उसके विशेषण में भी येषु लगा हुआ है। तो भारतस्य भव्येषु रम्येषु, भारत के भव्य तथा रमणीय जगहों में ऋषिकेश भी देखने योग्य है। इसके बाद है ऋषिकेश गंगाया प्रसिद्ध तीर्थात् हरिद्वारात् एकोनविंशतिः किलोमीटराणां दूरे पर्वतेभ्यः परिवृतः अस्ति। ऋषिकेश गंगा के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल हरिद्वार से। ऋषिकेशः गंगायाः प्रसिद्ध तीर्थात् हरिद्वारात्। ऋषिकेश गंगा के प्रसिद्ध तीर्थ हरिद्वार से एकोनविंशति किलोमीटराणाम दूरे 21 किलोमीटर की दूरी पर पर्वतेभ्यः परिवृतः अस्ति, पर्वतों से घिरा हुआ है। अत्र गंगा स्वनैसर्गिकी सुषमया परिपूर्णा अस्ति। यहाँ गंगा अपनी प्राकृतिक सुंदरता से परिपूर्ण है। यहाँ गंगा अपनी प्राकृतिक सुंदरता से यानी अपनी प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण है। यानी प्राकृतिक सुंदरता जो गंगा की है इससे परिपूर्ण है गंगा। वही है अत्र मतलब यहाँ, यहाँ गंगा अपनी प्राकृतिक सुंदरता से, स्वनैसर्गिकी अपनी नैसर्गिक सुषमा से यानी अपनी, अपनी प्राकृतिक सुंदरता से परिपूर्ण है। गंगायाः पर्वतानां च हरितिम्ना परिवृतः ऋषिकेशः एकः रमणीय पावनं च तीर्थस्थानम् अस्ति। गंगा के, गंगाया, गंगा के पर्वतों की, गंगा के किनारे के पर्वत की, तो गंगाया पर्वतानाम च, गंगा के पर्वतों की हरियाली से घिरे हुए, गंगाया पर्वतानाम च हरितिमना परिवृत, गंगा के पर्वतों की हरियाली से घिरे हुए, ऋषि से घिरा हुआ ऋषिकेश एक रमणीय और पवित्र तीर्थ स्थान है। तो गंगायाः पर्वतानां च हरितिम्ना, गंगा के पर्वतों की हरियाली से घिरे हुए ऋषिकेश एक रमणीय और पवित्र तीर्थ स्थान है।
परिवृत्त मतलब घिरे घिरे हुए यानी घिरा हुआ। गंगाया मतलब षष्ठी विभक्ति है गंगा, हाँ तो गंगा के, गंगाया गंगा के पर्वतानाम पर्वतों, हैं गंगा के पर्वतों की हरितिमना मतलब हरितिमा यानी हरियाली से, हरितिमना परिवृत हरियाली से घिरे हुए यानी हरियाली से घिरा हुआ, गंगा के पर्वतों की हरियाली से घिरा हुआ ऋषिकेश। गंगा का जो पहाड़ सब है उसकी हरियाली से चारों ओर से घिरा हुआ है ऋषिकेश। हम्म, गंगा के कारण से पर से घिरा हुआ ऋषिकेश एक रमणीय पावनम च तीर्थ स्थानम अस्ति, एक बहुत ही सुंदर यानी रमणीय और पवित्र तीर्थ स्थान है। साधवः महात्मानः च अस्मिन् स्थाने आत-, आत्मनः परमात्मनः च ध्यानं कुर्वन्ति। साधु और महात्मा इस स्थान पर अपना और ईश्वर का ध्यान करते हैं। साधव महात्माना, महात्माना महापुरुष भी कह सकते हैं, साधुओं और महापुरुषों, हम्म, यानी साधु लोग और महापुरुष, साधव महात्मन, साधु और महात्मन यानी और साधु और महात्मा, अस जो है तो साधु और महात्मा, अस्मिन स्थाने इस स्थान पर, आत्मन अपना, परमात्मन च अपना और परमात्मा का ध्यानम कुर्वन्ति ध्यान करते हैं। अपि च कवयः लेखकाः च और कवि तथा लेखक भी, अपि च यानी और कवि तथा लेखक भी, कोमल कल्पनासु निमिज्य स्वलेखन्या मनोहराणि काव्यानि रचयन्ति। और कवि तथा लेखक भी कोमल कल्पनाओं में डूबकर, कोमल कल्पनासु निमज्य कोमल कल्पनाओं में डूबकर, स्वलेखन्या अपनी लेखनी से, यानी अपनी अपनी कलम से। मनोहरानि काव्यानि रचयन्ति, मनोहर यानी सुंदर कविताएँ लिखते हैं, यानी सुंदर कविताओं की रचना करते हैं। साधव महात्मन च अस्मिन् स्थाने साधु लोग और महात्मा लोग इस स्थान पर आत्मना परमात्मना च अपना और परमात्मा का, आत्मना परमात्मना च ध्यानम कुर्वन्ति, अपना और परमात्मा का ध्यान करते हैं। अपि च कव्यः लेखकाः च, और कवि तथा लेखक भी। कोमल कल्पनासु निमज्य, कोमल कल्पनाओं में डूबकर स्वलेखन्या अपनी कलम से मनोहरानि काव्यानि रचयन्ति, मनोहर कविताएँ रचते हैं। वैज्ञानिक रूपेण अपि ऋषिकेशस्य महत्वम् अस्ति। वैज्ञानिक रूप से भी, वैज्ञानिक रूपेण अपि, वैज्ञानिक रूप से भी, यानी वैज्ञानिक दृष्टि से भी कर सकते हैं। वैज्ञानिक रूपेण अपि, वैज्ञानिक रूप से भी ऋषिकेशस्य महत्वम अस्ति, ऋषिकेश का महत्व है। अत्र स्थितासु पर्वत श्रृंखलासु, यहाँ स्थित पहाड़ों की चोटियों पर विविधानि औषधानि अपि उत्पन्नानि भवन्ति। अत्र स्थितासु, यहाँ स्थित पर्वत श्रृंखलासु, पहाड़ों की, पहाड़ की चोटियों पर, पर्वत श्रृंखलासु पहाड़ की चोटियों पर विविधानि विभिन्न प्रकार के औषधानि औषधीय पौधे यानी उत्पन्न औषधियाँ उत्पन्न होती हैं, यह कह सकते हैं। अत्र स्थितासु पर्वत श्रृंखलासु, यहाँ स्थित पहाड़ों की चोटियों पर विविधासु औषधानि विभिन्न प्रकार की औषधियाँ अपि विभिन्न प्रकार की औषधियाँ भी उत्पन्न होती हैं, यानी विभिन्न प्रकार के औषधीय पौधों से औषधियाँ उत्पन्न होती हैं, इस कारण से कहा गया है।
वैज्ञानिक रूपेण अपि ऋषिकेशस्य महत्वम् अस्ति। वैज्ञानिक रूप से भी ऋषिकेश का महत्व है। अत्र स्थितासु पर्वत श्रृंखलासु, यहाँ स्थित पहाड़ों की चोटियों पर विविधानि औषधानि, विभिन्न प्रकार की औषधियाँ, यानी विभिन्न प्रकार की दवाइयाँ, औषधियाँ हैं, दवाइयाँ, विभिन्न प्रकार की औषधियाँ भी अपि उत्पन्नानि भवन्ति, विभिन्न प्रकार की औषधियाँ भी उत्पन्न होते हैं। आयुर्वेदाचार्य तेषाम उपयोगम भीषण रोगाणाम निवारणाय कुर्वन्ति। आयुर्वेद के चिकित्सक यानी आयुर्वेद के आचार्य, आयुर्वेदाचार्य, आयुर्वेद के आचार्य, आयुर्वेदाचार्य तेषाम उपयोग, उनका उपयोग भीषण रोगानाम गंभीर बीमारियों के निवारणाय, निवारण के लिए करते हैं। एक बार पुनः सुन लेंगे। अत्र स्थितासु पर्वत श्रृंखलासु, यहाँ की चोटियों, यहाँ, यहाँ की चोटियों पर स्थित, अत्र स्थितासु पर्वत श्रृंखलासु, यहाँ स्थित पहाड़ पर्वत की चोटियों पर विविधानि औषधानि अपि उत्पन्नानि भवन्ति। यहाँ की, यहाँ स्थित पर्वत की चोटियों पर विभिन्न औषधियाँ भी, विभिन्न औषधि भी उत्पन्न होते हैं। आयुर्वेदाचार्य, आयुर्वेदाचार्य तेषाम उपयोग, उपयोगम भीषण रोगानाम निवारणाय कुर्वन्ति। आयुर्वेद के चिकित्सक तेषाम उनका उपयोग, तेषाम उपयोग, उपयोगम उनका उपयोग भीषण रोगानाम गंभीर बीमारियों के निवारणाय निवारण के लिए करते हैं। आयुर्वेदाचार्य उनका उपयोग गंभीर बीमारियों के निवारण के लिए करते हैं। आयुर्वेदाचार्य यानी आयुर्वेद के के चिकित्सक आयुर्वेदाचार्य कहते हैं। तेषाम उपयोग उनका उपयोग भीषण रोगाणाम निवारणाय कुर्वन्ति, गंभीर बीमारियों के निवारण के लिए करते हैं। ऋषिकेशस्य दर्शनीयेषु स्थानेषु लक्ष्मण झूला प्रथमः अस्ति।
ऋषिकेश के दर्शनीयेषु, ऋषिकेश के दर्शनीय जगहों में जगहों में, ऋषिकेश के दर्शनीय, ऋषिकेश के देखने योग्य जगहों में, ऋषिकेशस्य दर्शनीय स्थानेषु, ऋषिकेश के देखने योग्य जगहों में लक्ष्मण झूला प्रथम अस्ति, लक्ष्मण झूला प्रथम है, यानी लक्ष्मण झूला पहला है देखने योग्य स्थानों में। ऋषिकेशस्य, ऋषिकेश के दर्शनीयेषु स्थानेषु, देखने योग्य स्थानों में लक्ष्मण झूला प्रथम अस्ति, लक्ष्मण झूला प्रथम है। अयम एकः सेतुः अस्ति, यह एक पुल है। यस्य निर्माणं गंगायाः पार पारं गमनाय एव अभवत्, जिसका निर्माण गंगा के पार जाने के लिए हुआ, एव जाने जाने के लिए ही हुआ। अयम एकः सेतु अस्ति, यह एक पुल है। यस्य निर्माणम, जिसका निर्माण गंगायाः पारम, गंगा के पार गमनाय एव अभवत्, गंगा के पार जाने के लिए ही हुआ। यदा अस्मिन् सेतोः जनाः चलन्ति, जब इस पुल पर लोग चलते हैं, तदा अयम कंपितः भवति, तब यह हिलता है। यदा अस्मिन् सेतो, जब इस पुल पर जनाः चलन्ति, लोग चलते हैं, तदा अयम कंपितः भवति, तब यह हिलता है। ऋषिकेशस्य दर्शनीयेषु स्थानेषु लक्ष्मण झूला प्रथमः अस्ति। ऋषिकेश के देखने योग्य जगहों में से लक्ष्मण झूला प्रथम है। अयम एकः सेतु अस्ति, यह एक पुल है। यस्य निर्माणं गंगायाः पारं गमनाय एव अभवत्, जिसका निर्माण गंगा के पार जाने के लिए ही हुआ। यदा अस्मिन् सेतोः जनाः चलन्ति, जब इस पुल पर आदमी चलते हैं, तदा अयम कंपितः भवति, तब यह हिलता है। अत्र गरुड़चट्टी अपि दर्शनीयम स्थलम अस्ति।
यहाँ गरुड़ चट्टी भी देखने योग्य जगह है। यहाँ अत्र गरुड़ चट्टी अपि दर्शनीय स्थलम अस्ति। यहाँ गरुड़ चट्टी भी देखने योग्य स्थल है। अस्मात् स्थानात् नति दूरे, इस स्थान से कुछ ही दूर में, अस्मात् स्थानात् नति दूरे, इस स्थान से कुछ ही दूर में गीता भव-, भवनम नाम प्रसिद्ध आश्रम अस्ति। हम्म। गीता भवन नाम का एक प्रसिद्ध आश्रम है। अत्र गरुड़ चट्टी अपि दर्शनीय स्थलम अस्ति। यहाँ गरुड़ चट्टी भी दर्शनीय स्थल है, यानी देखने योग्य जगह है। अस्मात् स्थानात् नति दूरे, इस स्थान से कुछ ही दूर में गीता भवनम नाम प्रसिद्ध आश्रम अस्ति। गीता भवन नाम का प्रसिद्ध आश्रम है। महर्षि कण्वस्य आश्रम, आश्रमः अस्मिन् स्थाने एव आसीत्। महर्षि कण्व का आश्रम भी, महर्षि कण्व का आश्रम इस स्थान पर ही था। महर्षि कण्वस्य आश्रम अस्मिन् स्थाने एव आसीत्। महर्षि कण्व का आश्रम इस स्थान, इस स्थान पर ही था। महर्षि कण्वस्य आश्रम, आश्रम महर्षि कण्व का आश्रम अस्मिन् स्थाने एव आसीत्, इस स्थान पर ही था। भारत, हाँ, यानी भरत, भारत, भारत जिसके नाम पर हुआ है। भरतस्य माता शकुंतलाया पाल, पालन पोषणम अस्मिन् एव आश्रमे अभवत्। भरत की माता शकुंतला का पालन पोषण इसी आश्रम में हुआ।
भरतस्य माता शकुंतलायाः पालन पोषणम् अस्मिन् एव आश्रमे अभवत्। भरत की माता शकुंतला का पालन पोषण इसी आश्रम में हुआ। अस्मिन् एव हम्म, अस्मिन् एव आश्रमे अभवत्, इसी आश्रम में हुआ। नगरानाम कोलाहलात् दूरम, शहरों के शोर शराबे से यानी शहरों के कोलाहल से दूर। इदम स्थानम वस्तुतः आत्मोन्नतेः स्थानम अस्ति, अपनी उन्नति के लिए है, हाँ, उन्नति स्थानम अस्ति, अपनी उन्नति का स्थान है। कोलाहलात् दूरम, कोलाहलात् दूरम, हम्म, नगरानाम कोलाहलात् दूरम, शहरों के शोर शराबे से दूर। इदम स्थानम, यह स्थान, वस्तुतः आत्मोन्नते स्थानम अस्ति, वास्तव में अपनी उन्नति का स्थान है। आत्मोन्नते स्थानम अस्ति, अपनी उन्नति यानी अपनी तरक्की का स्थान है। अस्मात् स्थानात् नति दूरे, इस स्थान से कुछ ही दूरी दूरी पर गीता भवनम नाम प्रसिद्ध आश्रम अस्ति, गीता भवन नाम का प्रसिद्ध आश्रम है। महर्षि कण्वस्य आश्रम अस्मिन् स्थाने एव आसीत्, महर्षि कण्व का आश्रम इसी स्थान, इस स्थान पर ही था। भारतस्य माता शकुंतलायाः पालनं पोषणम् अस्मिन् एव आश्रमे अभवत्। माता भरत की माता शकुंतला का पालन पोषण इस ही आश्रम, इसी आश्रम में हुआ। नगरानाम कोलाहलात्, शहरों के शोर शराबे से दूर। नगरानाम कोलाहलात् दूरम, शहरों के शोर शराबे से दूर। इदम स्थानम वस्तुतः, यह स्थान वास्तव में आत्मोन्नतेः स्थानम अस्ति, अपनी उन्नति आत्मोन्नते स्थानमस्ति, वस्तुतः आत्मोन्नते उन्नते स्थानमस्ति। नगराणाम कोलाहल कोलाहलात् दूरम, नगर के यानी शहर के शोर शराबे से दूर। इदम स्थानम या स्थान वस्तुतः आत्मोन्नते स्थानमस्ति, वास्तव में अपनी उन्नति का स्थान है। अपनी सुविधा के अनुसार से इसे रिपीट करें, इसके मीनिंग्स को बोलकर पढ़कर याद करेंगे। जैसे भव्य मतलब सुंदर, नैसर्गिकी मतलब स्वाभाविक, दर्शनीय देखने योग्य, सुषमया सुंदरता से, परिवृत घिरा हुआ, पावनम पवित्र, परमात्मन ईश्वर का, पर्वत श्रृंखलासु पहाड़ की चोट, पर्वत की चोटियों पर, औषधानी दवाइयाँ, रोगाणाम रोगियों के, स्थलेषु स्थानों में, सेतु पुल, गमनाय जाने के लिए, कंपिता हिलता है, कोलाहलात शोर से, इदम मतलब यह। इस पाठ का प्रश्नोत्तर दूसरे वीडियो में होगा। आप अपने सुविधा के अनुसार से इसे रिपीट करें। मैंने प्रत्येक सेंटेंस को दो से तीन बार कहा है, आप इसे सुनकर समझने का प्रयास करेंगे। फिर भी अगर कोई भी लाइन अगर छूट जाता है तो आप उसे पुनः रिपीट कर सकते हैं और आसानी से सुनकर समझकर इसे अपने सी डब्ल्यू और एस डब्ल्यू कॉपी में संस्कृत सेंटेंस के साथ में लिखेंगे। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।